क्या आप किसी को जानते हैं जो हर साल अपने जॉब में प्रोग्रेस करता है, जिसकी सैलरी अगर आज आप कंपेयर करो उनके दो या तीन साल पहले की सैलरी से, तो हेलो एंड नमस्ते पेचेक प्रोज, मैं हूं manissh ahuuja और यह है Paycheck To Profit इंडिया का पहला यूट्यूब चैनल जो बात करता है आपके साथ आपके ही financial freedom के बारे में। इस महीने मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं। वैसे तो मैं इस चैनल पे पिछले डेढ़ साल से वीडियोस बना रहा हूं और मैंने investments के ऊपर, इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट्स या ऑप्शंस जिसे कह सकते हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स, इक्विटीज़, इंश्योरेंस, हर तरह के investments के बारे में कोई ना कोई video बनाया है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की, आपके बहुत सारे सवालों का जवाब दिया है। पर मैंने एक चीज़ नोटिस की, मैं एक टॉपिक जिसके बारे में मुझे थोड़ा हो सकता है पहले बात कर लेना चाहिए था, मैंने जिसके बारे में नहीं बात की है, ये पूरा महीना मैं उस टॉपिक के बारे में बात करूंगा और ये टॉपिक है mindset of money. आपको आपके पैसों को लेकर mindset को ठीक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपका mindset क्या है पैसों को लेकर? क्या आप पैसों के बारे में सोचकर खुश होते हैं या स्ट्रेस में आते हैं? क्या आप अपने पैसों को लेकर कंफर्टेबल हैं या क्या आप नर्वस होते हैं? क्या आप अपने investments को लेकर बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं या हमेशा अंडर कॉन्फिडेंट फील करते हैं? ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, खास करके उन लोगों के लिए जो working professionals हैं, जो बहुत मेहनत करके अपना पैसा कमाते हैं, जिनके पास अच्छी खासी डिग्रीज़ हैं, लेकिन वो दिन रात मेहनत करते हैं अपने जॉब्स में। क्योंकि आप इतना स्ट्रेसफुल लाइफ जीने के बाद में मोस्टली सारे लोगों के पास टाइम नहीं होता है पैसों को इन्वेस्ट करने के लिए, और over a period of time ये टाइम ना होना अपने आप ही एक स्ट्रेस में बदल जाता है। अगर आप इस चीज़ से अग्री करते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में मुझे बताइए आपको कौन सी चीज़ें हैं जो परेशान करती हैं पैसों के बारे में। हो सकता है उन्हें पढ़कर मैं आपके लिए ज़्यादा अच्छा कंटेंट आपके लिए फ्यूचर में बना सकूँ। पर आज बात करते हैं mindset of money को लेकर। एक उदाहरण देता हूँ मैं आपको दोस्तों, इसके बारे में ज़रा सोचिए। क्या आप किसी को जानते हैं जो हर साल अपने जॉब में प्रोग्रेस करता है, जिसकी सैलरी अगर आज आप कंपेयर करो उनके दो या तीन साल पहले की सैलरी से, तो उनकी ग्रोथ 200, 300, 500% हो चुकी होगी, लेकिन वो आज तक उतने ही स्ट्रेस में रहते हैं जितने वो तीन साल पहले थे। अगर आपकी mindset पैसों को लेकर जगह पे नहीं है, अगर आप इनसिक्योर फील करते हैं, तो ये आगे जाके आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान कर सकता है। पर इसमें डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि अगर आप चाहें तो आप ये mindset of money को चेंज कर सकते हैं। मैं इस महीने की आने वाले फोर्टीन और ट्वेंटी फोर्थ तारीख को और वीडियोस शेयर करने वाला हूं और उन वीडियोस में मैं आपके साथ Money Mindset के बारे में ही बात करूंगा। तो अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आप किसी को जानते हैं जो हमेशा पैसों को लेकर टेंस्ड होता है, जिनके सर पे बहुत ज़्यादा लोन है या जो कभी भी अपने पैसों को लेकर कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, प्लीज़ इस video को उनके साथ शेयर कीजिए ताकि वो इस video और आने वाले दो वीडियोस को देखकर इस टॉपिक के बारे में समझ सके। हो सकता है उनको पहले के वीडियोस देखकर थोड़ी और जानकारी मिले। मैं आशा करता हूँ आपको ये video पसंद आया है और अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने सोशल मीडिया चैनल्स पे शेयर कीजिए। इस टॉपिक के बारे में सोचिए क्योंकि ये आपकी लाइफ और आपके पैसों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं आपसे मिलूंगा आने वाले अगले वीडियोज़ में। तब तक के लिए अपना और अपने फैमिली का ध्यान देते रहिए, जितना हो सके घर में रहिए। अगर घर के बाहर जाने की ज़रूरत पड़ रही है तो सिर्फ और सिर्फ बहुत ही ज़रूरी काम से बाहर निकलिए और जब बाहर निकल रहे हैं तो मास्क पहनना ना भूलिए। उसके अलावा खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए। कचिंग।